आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, समझने वाले हैं और बात करने वाले हैं Indian University Commission के बारे में, जिसको हिंदी में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग भी कहा जाता है। और 1902 या 1902 इसलिए क्योंकि इस कमीशन को 1902 में ही अपॉइंट किया गया था। और उसके बाद जब इस कमीशन ने अपनी सजेशंस दिए, अपने रिकमेंडेशन दिए, अपने सुझाव दिए, तो उसके बाद 1904 में इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट बना, जिसके तहत इसके सिफारिशों को, सजेशंस को इम्प्लीमेंट किया गया, लागू किया गया। तो आज के इस वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे Indian University Commission के बारे में और उसके बाद हम बात करेंगे इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट के बारे में। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम Indian University Commission की बात करें तो उस टाइम के जो गवर्नर जनरल थे कर्जन, उन्होंने थॉमस रेले के चेयरमैनशिप में इस कमीशन को अपॉइंट किया, ठीक है, इस आयोग की नियुक्ति की। तो इसके चेयरपर्सन कौन थे? थॉमस रेले। तो इसलिए इसको raleigh commission भी कहा जाता है। फिर हम बात करें टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस की, इसके जांच के विषय कौन-कौन से थे? To examine the present condition of universities in British India and their future progress, कि ब्रिटिश भारत में विश्वविद्यालयों की वर्तमान दशा और उनकी भावी उन्नति की जांच करना, कि यूनिवर्सिटीज की प्रेजेंट कंडीशन क्या है, वर्तमान दशा क्या है और किस तरह से उनका फ्यूचर प्रोग्रेस हो सकता है, उनकी भावी उन्नति हो सकती है, इस चीज की जांच करना। To submit proposal to improve the legislation and functioning of universities, कि विश्वविद्यालयों के विधान, जो नियम है, जो कानून है और उनकी कार्य प्रणाली में सुधार करने के लिए प्रस्ताव प्रस्तुत करना। To suggest suitable methods for raising and improving the quality of teaching in the universities, कि विश्वविद्यालयों में शिक्षण स्तर को ऊंचा उठाने और उन्नति के लिए जो उपयुक्त विधियां हैं, जो सुटेबल मेथड्स हैं, उसके संबंध में सुझाव देना, अपने सजेशंस देना। अब हम बात करते हैं major recommendations of the commission की आयोग की प्रमुख संस्तुतियां या सुझाव कौन-कौन से थे। New universities should not be establish, कि नवीन विश्वविद्यालयों की स्थापना नहीं की जाए। Teaching should be done by the existing universities, कि वर्तमान विश्वविद्यालयों द्वारा ही शिक्षण कार्य किया जाए। The rules for accreditation of colleges should be strict, कि कॉलेजों को मान्यता देने के जो नियम है उसमें कड़ाई होनी चाहिए, स्ट्रिक्ट होने चाहिए।
Under graduate teaching should be done in the respective colleges and post graduate teaching should be done in universities. कि जो भी अंडर ग्रेजुएट कोर्स हैं, जैसे आज भी होता है, उसको कॉलेज कैंपस में किया जाए और जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स है उसको यूनिवर्सिटीज कैंपस में किया जाए। Each affiliated college should be managed by an organized management committee, कि प्रत्येक संबंध कॉलेज का प्रबंध एक संगठित प्रबंधन समिति के द्वारा किया जाना चाहिए। कि हर कॉलेज में एक मैनेजमेंट कमेटी हो जो उस कॉलेज को मैनेज करे, उसकी देखरेख करे। The territorial limits of each universities should be clearly defined, कि प्रत्येक विश्वविद्यालय की प्रादेशिक जो सीमा है उसको स्पष्ट रूप से निश्चित कर दी जाए। जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो आप कह सकते हो कि प्रादेशिक सीमा है, ठीक है, टेरिटोरियल लिमिट्स है दिल्ली के अंदर है, इस तरह से जामिया का भी दिल्ली के अंदर है, बीएचयू की बात करें तो यूपी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की बात करें तो वो भी यूपी। तो इस तरह से हर यूनिवर्सिटी की एक टेरिटोरियल लिमिट्स है, प्रादेशिक सीमा है, उसको स्पष्ट रूप से निर्धारित कर दी जाए। Second class college should not be recognise, जो द्वितीय श्रेणी के कॉलेज हैं उनको मान्यता नहीं दी जानी चाहिए। जो कॉलेज अपना काम अच्छे से ना करे उनको किसी तरह की एफिलिएशन नहीं दी जाए। The course of graduate should be of three years, कि जो ग्रेजुएशन का जो कोर्स है, जो डिग्री है वो तीन साल की होनी चाहिए। The maximum terms of the members of the senate should be five years, कि जो सीनेट के जो सदस्य हैं उनकी अधिकतम अवधि पांच वर्ष की होनी चाहिए। तो सीनेट क्या है? तो सीनेट यूनिवर्सिटी लेवल पे एक डिसीजन मेकिंग, पॉलिसी मेकिंग जो बॉडी है, तो उसमें जो भी मेंबर्स हो उस, उनका जो टाइम होना चाहिए, मैक्सिमम जो टाइम होना चाहिए फाइव इयर्स का होना चाहिए। College and university teacher should be given representation in the senate, कि जो कॉलेज के यूनिवर्सिटीज के जो टीचर हैं, जो प्रोफेसर हैं, उसको सीनेट में जगह दी जाए, उनको उसका मेंबर बनाया जाए। अब हम बात करते हैं इवेल्युएशन ऑफ कमीशन, आयोग का मूल्यांकन। तो इसमें साफ ये बात कही गई कि भारत में जो भी यूनिवर्सिटीज बनाई जाए, ठीक है, तो आइडियल लंदन यूनिवर्सिटी को माना जाए। लंदन यूनिवर्सिटी को ही आइडियल मानकर, आदर्श मानकर भारत में विश्वविद्यालयों की स्थापना की जाए। The commission suggested only to make the existing university system advanced and powerful, कि आयोग ने केवल प्रचलित जो विश्वविद्यालय थे उनकी व्यवस्था को उन्नत और शक्तिशाली बनाने के लिए सुझाव दिया। इसने किसी भी नई यूनिवर्सिटीज को बनाने की बात नहीं कही। और सबसे मेन चीज कि इस कमीशन ने जो भी सुझाव दिया उसमें जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का अपना फायदा था, अपना बेनिफिट था, इसमें जो भारत की, भारत के लोग थे, इंडिया के जो लोग थे, उनकी नीड को, उनके बेनिफिट को ध्यान में नहीं रखा गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट के बारे में, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम के बारे में। तो जब 1902 में Indian University Commission ने अपने सजेशन दिए, अपने सुझाव दिए, तो उसके बाद 1904 में इंडियन एजुकेशन एक्ट बना, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम बना, जिसके तहत Indian University Commission के जो भी सजेशन थे उसको इम्प्लीमेंट किया गया, उसको लागू किया गया। ठीक है, many important changes were made by this act in the administration, authority and purview of Indian universities, कि इस अधिनियम के द्वारा भारतीय विश्वविद्यालयों के प्रशासन, अधिकार और कार्य क्षेत्र में अनेक महत्वपूर्ण परिवर्तन किए गए, बदलाव किए गए। तो कौन-कौन से चेंजेस थे उसको भी हम देख लेते हैं। The work area of universities were expanded, कि विश्वविद्यालयों के कार्य क्षेत्रों में विस्तार किया गया। तो क्या विस्तार किया गया, क्या एक्सपेंड किया गया, उसको भी देख लेते हैं। Universities were also given the right to conduct teaching and research along with examination, कि विश्वविद्यालयों को अब परीक्षा के साथ-साथ शिक्षण और अनुसंधान, टीचिंग एंड रिसर्च का काम भी दे दिया गया, अधिकार दे दिया गया। The Governor General was given the power to determine the territorial boundaries of the universities, कि गवर्नर जनरल को विश्वविद्यालयों के क्षेत्रीय सीमाओं को निश्चित करने का अधिकार दे दिया गया कि किस यूनिवर्सिटीज की क्षेत्रीय सीमा कहाँ तक होगी, ठीक है, उससे एफिलिएटेड कॉलेज कहाँ कहाँ तक हो सकते हैं, उसी स्टेट में हो सकते हैं या दूसरे स्टेट में हो सकते हैं। तो ये जो राइट है ये किसको दे दिया गया, गवर्नर जनरल को, कि वो डिसाइड करे कि यूनिवर्सिटीज, यूनिवर्सिटीज की जो बाउंड्री है कहाँ तक होनी चाहिए, उनकी जो टेरिटोरियल जो बाउंड्रीज है, जो प्रादेशिक सीमा है कहाँ तक होनी चाहिए। द गवर्न जो government got the right to amend and make changes in the rules to be made by the senate as per the need, कि सरकार को सीनेट द्वारा बनाए जाने वाले नियमों में आवश्यकता अनुसार संशोधन एवं परिवर्तन करने का अधिकार मिल गया। पहले ये राइट सीनेट को था, लेकिन अब गवर्नमेंट को भी ये राइट मिल गया। Strict rules were made for colleges wishing to be recognized by universities, कि विश्वविद्यालयों से मान्यता प्राप्त करने के इच्छुक कॉलेजों के लिए भी कठोर नियम बना दिए गए। The principle of electing of the members of the Senate was propounded, कि सीनेट के सदस्यों को निर्वाचित करने का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया कि किस तरह से सीनेट के मेंबर्स को जो है उनको अपॉइंट किया जाए, उनको इलेक्ट किया जाए, इसके लिए भी रूल्स बनाए गए। तो आज के इस वीडियो में हमने Indian University Commission के बारे में जाना कि कमीशन क्या था, कब अपॉइंट किया गया और उसने अपने क्या-क्या सजेशंस दिए, और उसके बाद में हमने इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट के बारे में जाना कि जब Indian University Commission ने अपने सजेशन दिए तो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट के तहत किस तरह से उसको इम्प्लीमेंट किया गया, लागू किया गया। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।